हेलो दोस्तों तो आज हम लेकर आए हैं आपके लिए कम ऑयल में बना हुआ बहुत ही टेस्टी, क्रिस्पी और Healthy Dosa Recipe जो Instant बन करके तैयार होता है। इसके लिए आपको ना ही दाल चावल भिगोने का झंझट है और ना ही ज़्यादा समय लगता है इसको बनाने में, और ये बहुत ही टेस्टी बनता है, बहुत ही हेल्दी है। तो फिर चलिए बिना देर किए हुए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने ली है दो मुट्ठी पालक और इसको अच्छे से साफ़ कर लिया है, पानी से धो लिया है और इसकी जो बड़ी डंडियाँ थी उनको तोड़ दिया है, सिर्फ पत्ते ही हमें लेने हैं और पानी से दो से तीन बार हम इनको धो लेंगे। तो अब इनको हम डालते हैं बड़े बर्तन में। तो कोई भी बाउल ले लें और उसमें हम पालक को इस तरह से डाल देंगे। पालक हेल्दी होती है तो आप इस तरह से भी पालक का डोसा बना सकते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। और अब इसमें हम उबलता हुआ पानी डाल देंगे, गर्म पानी। आप चाहें तो गर्म पानी में ही पालक डाल दें या फिर इस तरह से किसी बर्तन में रख करके ऊपर से गर्म पानी डाल दें। और इसको करीब हमें 40 से 50 सेकंड के लिए इसी तरह से छोड़ देना है, जिससे कि ये सॉफ्ट हो जाए। इसको हमें ज़्यादा समय के लिए बॉईल नहीं करना है। और 50 सेकंड के बाद इसको हम इस तरह से निकाल लेंगे। पालक अच्छे से सॉफ्ट हो गई है, प्लेट में हम निकाल लेंगे। पालक को हमें गैस पर रख करके पकाना नहीं है, इसीलिए इस तरह से इसको हमने गर्म पानी में डाल दिया है। इससे पालक के पोषक तत्व ख़त्म नहीं होते हैं और ये हेल्दी होती है। तो पालक ठंडी हो जाए उसके बाद इसको हम डालेंगे मिक्सर जार में और साथ ही इसमें ऐड कर देंगे पाँच से छः कलियाँ लहसुन की और साथ ही डाल देंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा और तीन से चार हरी मिर्च ऐड कर देंगे। और इसमें हम चौथाई कप के करीब पानी डाल करके पेस्ट बना लेंगे इस तरह से। ये देखिए अच्छे से पालक पिस करके तैयार हो गई है। तो अब इसको हम साइड में रख देते हैं और एक बाउल लेंगे और डाल देंगे इसमें हम एक कप Gehu k aate. साथ ही इसमें हम ऐड कर देंगे थ्री फोर्थ कप सूजी। तो यहाँ पर जो हमने सूजी ली है, बारीक वाली सूजी ली है और अब इसको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये Gehu k aate का डोसा बहुत ही टेस्टी बनता है, तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस तरह से। अच्छे से मिक्स करने के बाद टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर देंगे। साथ ही डाल देंगे इसमें हम आधा चम्मच चिली फ्लेक्स। ये ऑप्शनल है, पसंद हो तो डालिए वरना रहने दीजिए। एक चम्मच सफ़ेद तिल डाल देंगे, आधा चम्मच यहाँ पर हम जीरा डाल देंगे साबुत, चौथाई चम्मच के करीब अजवाइन डालेंगे, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा इससे और टेस्ट भी अच्छा लगता है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसालों को और इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके पतला सा बैटर बना लेंगे। तो यहाँ पर हम पहले दो कप पानी डाल देते हैं और इसको विस्कर की हेल्प से अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरह से। इससे लम्स नहीं पड़ेंगे, तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर ही मिक्स करेंगे। तो अच्छे से मिक्स हो जाए उसके बाद यहाँ पर हम आधा कप पानी और डाल देंगे और फिर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए ये काफ़ी पानी एब्जॉर्ब करता है और ये डोसा Instant बनता है, बहुत ही बढ़िया बनता है। तो जब रोटी सब्जी बनाने का मन ना हो तो आप इस तरह से इसे बना करके देखिएगा, बहुत पसंद आएगा आपको। अब इसमें हम पालक का पेस्ट ऐड कर देंगे।
और इस पेस्ट में जो हमने लहसुन मिर्च पीस करके मिलाया है, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, चटपटा डोसा बनता है हमारा। अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक बार इस तरह से। और इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे, जार में ही पानी इस तरह से डाल देंगे क्योंकि काफ़ी पेस्ट था जार में। अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए, ये काफ़ी थिक हो जाता है। अब इसको हम रेस्ट पर रख देंगे करीब पाँच से दस मिनट के लिए। तो कवर करके साइड में रख देते हैं और इसके साथ खाने के लिए हम तब तक चटनी बना लेंगे। मिक्सर जार में एक मुट्ठी धनिया डालेंगे, तीन से चार हरी मिर्च ऐड करेंगे, चार से पाँच कलियाँ लहसुन की डाल देंगे और साथ ही थोड़ा सा अदरक डाल देंगे छोटे पीस में कटा हुआ और आधा चम्मच के करीब जीरा डाल देंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे तो थोड़ा सा नमक डालेंगे, ज़्यादा नहीं। और अब इसमें हम डालेंगे एक कटोरी के करीब सेव। आप यहाँ पर बेसन के सेव ले लें या फिर मक्के के, कोई भी हो, बहुत ही बढ़िया बनती है इससे चटनी हमारी। चौथाई कप दही डाल देंगे और थोड़ा सा पानी डाल देंगे और दो आइस क्यूब डाल देंगे। इससे चटनी का कलर बहुत ही बढ़िया आएगा। तो ये देखिए, इस तरह से इसको हम पीस करके तैयार कर लेंगे। इसमें हमने थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इस तरह से पीस करके तैयार किया है। बाउल में निकालने के बाद थोड़ा सा पानी और ऐड कर देंगे क्योंकि काफ़ी थिक हो जाती है ये चटनी पिसने के बाद। ये चटनी Instant बनती है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, तो ज़रूर बनाइएगा। इसको हम साइड में रख देते हैं और यहाँ पर हम बैटर को देख लेते हैं। और ये देखिए, काफ़ी थिक हो गया है बैटर। अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको और इसमें हम पानी डाल करके बढ़िया से मिला लेंगे इसको, क्योंकि जो बैटर हमें बनाना है थोड़ा सा पतला बनाना है इस तरह से, ज़्यादा थिक नहीं रखना है बैटर को। इससे हमारा डोसा बहुत ही बढ़िया बनेगा, एकदम क्रिस्पी बनेगा। तो बैटर हमारा बन करके तैयार हो गया है। तो चलिए बना लेते हैं। तवा ले लेंगे और ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। आप इसको कम से कम ऑयल में बना करके तैयार कर सकते हैं। और अब इस तरह से हम बैटर को डाल देंगे और तवे को हमें तेज़ गर्म रखना है यहाँ पर और गैस के फ्लेम को भी हाई रखना है, जिससे कि ये इस तरह से जाली पड़ेंगी। अगर आप स्लो फ्लेम पर इसको बनाएंगे तो इस तरह से ये नहीं बनेगा। और अब इसको ड्राई होने देते हैं। जब अच्छे से ड्राई हो जाए तो ऊपर से ऑयल से ग्रीस कर लेंगे इस तरह से। इससे डोसा हमारा क्रिस्पी बनता है और इस तरह से आप निकाल लें, बहुत ही आसानी से निकल जाता है। जब अच्छे से सिक जाता है तो कच्चे में ना पलटें, इस तरह से आप इसको अच्छे से सिक जाए उसके बाद ही निकालें। तो ये देखिए कितना क्रिस्पी बनना है और कितना बढ़िया सा कलर आया है इसमें, बहुत ही अच्छे से बन करके तैयार हुआ है। ये देखिए कितना क्रिस्पी हमारा बन करके तैयार हुआ है Palak ka dosa. और इसी तरह से सेकंड भी बना लेंगे, ऑयल से हल्का सा ग्रीस करेंगे और फ्लेम को हाई रखेंगे, तवी को अच्छे से गर्म करेंगे। इससे हमारा डोसा बहुत ही क्रिस्पी बनता है और एकदम जालीदार बनता है। ये देखिए कितने बढ़िया से जालियाँ बन रही हैं। और ड्राई होने के बाद ही इसके ऊपर हम इस तरह से ऑयल लगाएंगे।
और बढ़िया से जब क्रिस्पी हो जाए, इसको हम निकाल लेंगे। आपके सारे डोसे एकदम परफेक्ट बनेंगे इस तरह से, बहुत ही बढ़िया बनेंगे। तो जब रोटी सब्ज़ी बनाने का दिल ना करे, कुछ बढ़िया सा खाने का दिल करे तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। टेस्टी भी है और साथ ही साथ हेल्दी भी है, बहुत ही बढ़िया है। तो ये देखिए कितने बढ़िया बन करके ये तैयार हुआ है। और यहाँ पर हमने अभी थोड़े से डोसे बना करके तैयार किए हैं, कितने बढ़िया बन करके तैयार हुए हैं। ये देखिए एकदम जालीदार बने हैं, बहुत ही बढ़िया बन करके तैयार हुए हैं। आप इनको तुरंत बनाइए, तुरंत खाइए, बहुत ही टेस्टी बनते हैं ये। और इस चटनी को बनाना मत भूलिएगा, बहुत ही स्वादिष्ट चटनी बनी है। तो आपको ये डोसे की रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा अपना कीमती समय देने के लिए। Thank you.